नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
झारखंड के पारा शिक्षकों के लिए पहली आकलन परीक्षा 30 जुलाई को। झारखंड में सहायक अध्यापक पारा शिक्षक की पहली आकलन परीक्षा 30 जुलाई को होगी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने शुक्रवार को परीक्षा तिथि की घोषणा कर दी है। परीक्षा में वैसे प्रशिक्षित पारा शिक्षक शामिल होंगे जो झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल नहीं हैं। बता दें, परीक्षा में सफल शिक्षकों के मानदेय में 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाएगी। वहीं प्रवेश पत्र 20 जुलाई से शिक्षक झारखंड एकेडमिक काउंसिल की वेबसाइट jac dot Jharkhand dot G O V dot in से डाउनलोड किया जा सकेगा। परीक्षा के लिए पूर्व निर्धारित अंक में बदलाव किया गया है। राज्य में लगभग सैंतालीस हजार पारा शिक्षक झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा पास नहीं हैं। इनमें से तैंतालीस हजार शिक्षकों ने आवेदन जमा किया है। बता दें, पहले परीक्षा 250 अंक की होनी थी, अब परीक्षा 150 अंक की होगी। कक्षा एक से पाँच में हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, क्षेत्रीय व जनजातीय भाषा, गणित, पर्यावरण विज्ञान, मानसिक दक्षता और रीजनिंग की परीक्षा ली जाएगी। वहीं जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा, हिंदी व अंग्रेजी की परीक्षा 30-30 अंक की होगी। झारखंड को जल्द मिलेगी चार और फोर लेन हाईवे की सौगात। झारखंड में भूमि अधिग्रहण, फॉरेस्ट क्लियरेंस आदि बाधाओं को दूर कर हाईवे के निर्माण में तेजी लाने को लेकर सोमवार को झारखंड मंत्रालय में बैठक हुई। बैठक में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण चेयरमैन संतोष कुमार यादव शामिल थे। मुख्य सचिव ने फोर लेन की चार नई सड़कें बनाने का प्रस्ताव एनएचआई अध्यक्ष को सौंपा। इसमें वासुकीनाथ dumka, रामपुर हॉट खंड, Ranchi देवघर साहेबगंज रोड, Ranchi से चाईबासा और जमशेदपुर से धनबाद तक पश्चिम बंगाल से होते हुए सीधी सड़क शामिल हैं। इस पर चेयरमैन ने एनएचएआई झारखंड के क्षेत्रीय अधिकारी को फिजिबिलिटी सर्वे कराने का निर्देश दिया है। बता दें, एनएचआई के चेयरमैन संतोष कुमार यादव ने बताया है कि झारखंड में एनएचएआई तिरपन हजार करोड़ से अधिक की सड़क परियोजनाओं पर काम कर रहा है। साइबर अपराधियों ने अधिवक्ता व बेटे के खाते से उड़ाए नौ लाख रुपए। Ranchi सिविल कोर्ट के अधिवक्ता विनय कुमार व उनके बेटे प्रतीक आनंद के खाते से साइबर अपराधियों ने नौ लाख चौंसठ हजार रुपये निकाल लिए हैं। मामला में अधिवक्ता ने Ranchi स्थित सीआईडी के साइबर थाना में शिकायत की है। उन्होंने कहा है कि वे अरगोड़ा थाना क्षेत्र के बाईपास पूर्णिमा हाउस में रहते हैं। इक्कीस जून को उनके पुत्र प्रतीक आनंद के दोस्त शुभांग मिश्रा ने ओएलएक्स ऐप पर अपनी पुराना किताब बेचने के लिए विज्ञापन डाला था। विज्ञापन देखकर ओएलएक्स की तरह से सुभाष से चैट किए जाने लगा। इस दौरान ओएलएक्स की ओर से किताब खरीदने की बात कहते हुए पैसे भेजने के लिए अकाउंट नंबर व मोबाइल नंबर मांग की गई।
दिव्यांगों के लिए क्या है व्यवस्था, हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा। झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य भर के सिविल कोर्ट, राज्य उपभोक्ता आयोग में दिव्यांगों को सुविधा उपलब्ध कराने को लेकर दायर जनहित याचिका पर ऑनलाइन सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए राज्य सरकार से पूछा है कि राज्य भर की अदालतों में दिव्यांगों के लिए क्या व्यवस्था है, दिव्यांगजनों को सुविधा मुहैया कराने की दिशा में सरकार की क्या योजना है। खंडपीठ ने शपथ पत्र के माध्यम से जवाब दायर करने का निर्देश दिया। बता दें, मामले की अगली सुनवाई 11 अगस्त को होगी। झारखंड में भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट। एक बार फिर बंगाल की खाड़ी में चक्रवात बन रहा है। झारखंड पर भी इसका असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के मुताबिक इस चक्रवात के कारण राज्य के कई जिलों में 25 और 26 जून तक अच्छी बारिश हो सकती है। वहीं मानसून पलामू प्रमंडल के कई जिलों में पहुंच गया है। शनिवार तक इसके झारखंड से गुजर जाने की भी उम्मीद है। मौसम केंद्र के प्रभारी वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार रविवार और सोमवार को झारखंड के कई इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। बता दें, राज्य के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भाग में रविवार 25 जून को बारिश हो सकती है। वहीं 26 जून को दक्षिण और मध्य झारखंड के साथ साथ उत्तर पश्चिमी इलाकों में भी भारी बारिश का अनुमान लगाया गया है। Ranchi Patna Vande Bharat express train का उद्घाटन 27 जून को। Ranchi पटना वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन 27 जून को होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुबह साढ़े दस बजे उद्घाटन करेंगे। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। वंदे भारत ट्रेन का एक रैक 26 जून को Ranchi आ जाएगा। वहीं वंदे भारत ट्रेन के दो रैक चेन्नई से पटना आए हैं। इसमें एक आठ बोगी व दूसरा सोलह बोगी का है। Ranchi से आठ या सोलह बोगी वाली ट्रेन का उद्घाटन होगा, यह अभी तय नहीं हुआ है। इधर सुरक्षा को लेकर टाटी सिलवे, नामकुम, आरा गेट, चुटिया, Ranchi स्टेशन व अरगोड़ा स्टेशन पर आरपीएफ के सौ से अधिक जवान की तैनाती की गई है। झारखंड के डुमरी उपचुनाव को लेकर 4 जुलाई को घोषणा। 4 जुलाई को झारखंड मुक्ति मोर्चा केंद्रीय समिति की बैठक बुलाई गई है। झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन की अध्यक्षता में बैठक होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत केंद्रीय समितियों के पदाधिकारी एवं सदस्यगण तथा जिला अध्यक्ष व जिला सचिव भी बैठक में रहेंगे। बताया गया है कि इसी बैठक में डुमरी विधानसभा उपचुनाव को लेकर भी चर्चा होगी। पार्टी इसी दिन प्रत्याशी भी तय कर लेगी और संभवतः शिबू सोरेन इसकी घोषणा भी करेंगे। मालूम हो कि डुमरी विधानसभा सीट मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद से खाली है। यहाँ उपचुनाव होना है। पिछले दिनों इस मुद्दे को लेकर स्वर्गीय जगरनाथ महतो की पत्नी और पुत्र शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन से मुलाकात भी की थी। सरायकेला में आज भगवान जगन्नाथ का रथ तोड़ेंगी मां लक्ष्मी। उड़ीसा के जगन्नाथपुरी की तर्ज पर सरायकेला खरसावां में प्रभु जगन्नाथ की रथ यात्रा उत्सव का पालन किया जा रहा है। रथ यात्रा के पांचवें दिन शनिवार की रात हेरा पंचमी पर रथ भांगिनी परंपरा को सभी धार्मिक रस्मों के साथ निभाया जाएगा।
बता दें, शनिवार की देर रात माता लक्ष्मी श्री मंदिर से आकर गुंडीचा मंदिर जाकर मुख्य द्वार के समीप खड़ी महाप्रभु श्री जगन्नाथ के रथ को क्रोधित होकर तोड़ेंगी। इसके बाद मान मनोबल कर पुजारियों द्वारा माता लक्ष्मी को वापस मंदिर से लाया जाएगा। इसे रथ भंगिनी परंपरा कहा जाता है। शनिवार की शाम आयोजित होने वाली रथ भंगिनी परंपरा को लेकर तैयारी पूरी हो चुकी है। बीजेपी का प्रहार, झामुमो झारखंड विरोधियों की गोद में जा बैठा। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने शुक्रवार को पटना में हुई विपक्षी एकता की बैठक पर कड़ा प्रहार किया है। उन्होंने कहा है कि ये राजनीतिक लड़ाई की एकता नहीं, बल्कि भ्रष्टाचार पर जांच एजेंसियों की हो रही कड़ी कार्रवाई पर सभी भ्रष्टाचारी और उनके संरक्षण की बैठक है। प्रदेश कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि झामुमो ने फिर झारखंड विरोधी मानसिकता वालों की गोद में बैठकर राज्य को कलंकित किया है। विपक्ष की बैठक में राहुल गांधी का शामिल होना कांग्रेस की स्वीकारोक्ति है कि कांग्रेस अकेले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकती। झारखंड का अमेरिका से नाता पीएम मोदी ने रेशमी धागों से जोड़ा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका दौरे के क्रम में वहां के राष्ट्रपति जो बाइडेन को उपहार में तसर सिल्क भेंट कर झारखंड से अमेरिका का नाता जोड़ दिया है। झारखंड का तसर सिल्क अपनी विशेष गुणवत्ता व चमक के कारण अलग पहचान रखता है। देश के तसर सिल्क के उत्पाद में यहाँ के तसर की 50 प्रतिशत से अधिक हिस्सेदारी है। यहाँ के रेशम से बनी साड़ियाँ और अन्य कपड़े अब काफ़ी डिमांडेड में हैं। बता दें, देश के विभिन्न शहरों के अलावा देश में भी इसकी आपूर्ति हो रही है। चीनी यात्री ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत और ब्रिटिश गजेटियर में भी संताल परगना के भगैया सिल्क का जिक्र किया गया है। प्यार में रोड़ा बन रहा था पुलिसकर्मी, पत्नी ने मरवाया। रामगढ़ जिले के भुरकुंडा ओपी अंतर्गत सयाल 10 नंबर खदान के पास पुलिसकर्मी पंकज दास की गोली मारकर हत्या कर दी गई। सांकुल बस्ती के लोगों में हत्या को लेकर उबाल और आक्रोश देखा जा रहा है। लोगों ने शनिवार सुबह भुरकुंडा थाने का घेराव कर दिया। आक्रोशित लोग थाने पहुंचकर हत्या में शामिल लोगों को जनता के हवाले करने की मांग कर रहे थे। बता दें कि शुक्रवार की रात करीब 9 बजे सयाल 10 नंबर खदान के समीप उरीमारी ओपी में पदस्थापित कांस्टेबल पंकज कुमार दास की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पंकज ड्यूटी से वापस पतरातू के सांकुल स्थित अपने घर लौट रहे थे, तभी बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया है। अपराधियों ने पंकज के सिर में चार गोलियां मारी है। उधर पुलिसकर्मी की हत्या की खबर से रामगढ़ और हजारीबाग दो जिलों की पुलिस हरकत में आ चुकी है। घटनास्थल से पुलिस ने चार खोखा भी बरामद कर लिया है। घटना के बाद से ही पतरातू एसडीपीओ डॉक्टर वीरेंद्र कुमार भी मौजूद हैं।
गोड्डा में राज्यपाल का लोक संवाद। गोड्डा जिले के सुंदर पहाड़ी प्रखंड मुख्यालय में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने लोक संवाद कार्यक्रम में आम लोगों से संवाद किया। इस दौरान राज्यपाल ने कहा है कि आम लोग राजभवन नहीं पहुंच सकते, इसलिए वे क्षेत्र का दौरा कर लोगों से संवाद कर रहे हैं। लोक संवाद कार्यक्रम में राज्यपाल ने जेएसएलपीएस के स्वयं सहायता ग्रुप की महिलाओं सहित कस्तूरबा विद्यालय की छात्राओं से संवाद किया। इस दौरान राज्यपाल ने कहा है कि लोकतंत्र में राज्यपाल शासक नहीं है, लेकिन जनता के सेवक है। उन्होंने आगे बताया है कि झारखंड में उन्होंने सात हज़ार किलोमीटर सड़क मार्ग पर सफर कर इक्कीस जिलों का दौरा किया। अगले तीन दिनों में शेष तीन जिलों का दौरा कर राज्य के सभी चौबीस जिलों को कवर करेंगे। धन्यवाद।